शहंशाह अकबर अपने दरबार में मंत्रियों के साथ विचार विमर्श कर रहे थे। बातचीत के दौरान एक विदेशी व्यापारी ने दरबार में हाजिर होकर कहा, जहां पनाह, सुना है आपके राज्य में एक ऐसा हिरण पाया जाता है जिसके सींग सोने के बने होते हैं। यह सुनकर दरबार में सन्नाटा छा गया। सभी मंत्री आपस में फुसफुसाने लगे। अकबर ने भी व्यापारी की बातों पर संदेह जताया। उन्होंने कहा, ऐसा हो नहीं सकता, यह तो सिर्फ कहानी लगती है। व्यापारी ने आग्रह किया, जहां पनाह, यह कहानी नहीं है, सच है। मैं इस हिरण को पाने के लिए ही आपके दरबार आया हूं। अकबर ने अपने सलाहकार बीरबल की तरफ देखा और पूछा, बीरबल, तुम इस बारे में क्या सोचते हो? बीरबल ने शांत स्वर में कहा, जहां पनाह, सच जानने के लिए हमें जंगल का रुख करना होगा। वहां जाकर ही पता चल सकता है कि यह हिरण है भी या नहीं। अकबर को बीरबल की बात जंची। उन्होंने कुछ सैनिकों को व्यापारी के साथ जंगल भेजने का आदेश दिया। कुछ दिनों बाद सैनिक लौट आए। उनके साथ वह विदेशी व्यापारी भी था, लेकिन उसके हाथ खाली थे। व्यापारी ने निराश होकर कहा, जहां पनाह, हम पूरे जंगल को छान मारे पर वह हिरण कहीं नहीं मिला। अकबर ने मुस्कुराते हुए कहा, तो क्या हुआ, तुम निराश मत हो, तुम्हें तो अपने देश लौटने का रास्ता मिल गया। व्यापारी अवाक रह गया। उसने कहा, लेकिन जहां पनाह, सोने का हिरण। अकबर ने बीच में ही रोकते हुए कहा, तुम झूठे हो। इस राज्य में कोई सोने का हिरण नहीं है, यह सिर्फ तुम्हारी लालच थी। व्यापारी अपनी गलती मानने लगा। उसने माफी मांगी और वहां से चला गया। अब दरबार में सवाल उठा कि आखिर अकबर को कैसे पता चला कि व्यापारी झूठ बोल रहा है। बीरबल ने समझाया, जहां अपना कोई भी जंगली जानवर सोने जैसी चमकदार चीज को अपने सींगों पर नहीं रख सकता। अगर ऐसा होता तो शिकारी उन्हें आसानी से ढूंढ लेते। अकबर बीरबल की बुद्धि की सराहना करते हुए बोले, तुम हमेशा की तरह सच ही कह रहे हो बीरबल, तुम्हारी बुद्धि ही मेरे राज्य की रक्षा करती है।